और ठाकुर सहाप सब ठीक चल रहा है न ओ का है ठाकुर सहाप कि हमरा छोटा भाई बदरीनात का एकलावता बेटा बीर परताफ है न पता है उसने का किया उसने गाव में न कुछ दस लोगों को अकेले ही काटकर फेक डाला अब का है कि हमरा वो मुन्ना उसने आपकी बेटी को किसी की शादी के सीडी में देखा और उसी दिन से हूँ हम शादी करूंगा तो उसी से करूंगा वरना जिन्दकी बर कुवारा ऐसी जित पकड़के बैठा है उसने मुझसे कहा कि ताओ जी आप लड़की वालों से मिलकर मेरी शादी पक्की करूंगा तो ठाकुर साहब हम बात पक्की समझे ना है ओट बैओ तुम्हारे भाई का लड़का कितना नीच है ये बास सारी दुनिया जानती है सोच कैसे लिय देखिये ठाकुर साहब आप हमरे भतीजी को अच्छी तरस से चानते नहीं इसलिए ऐसी बात कर रहे हैं सीधी तरस उसे अपना दमाद बना लिजिए वरना अंजाम बुरा होगा कि ये तुम्हारा अट्टा नहीं है मेरा घर है ये तुम्हारा इस चौकट पर कदम रखा मेरी पेटी की तरफ देखा दी तो वो तेरी जिंदगी का आखरी दिन होगा कि इंसान सुतर सकता है लेकिन कोई हैवान नहीं पाई मैं से लाकर आपके कदम में डाल दूगा आप इसका रेप कर देना तब ये खुदी आपसे शादी कर लेगी अरे बुड़पाक तुने अपने ही आद्मी को बार दिया गुना किया गुना किया है उसके बार में इसने घलत कहकर वो मेरी होनी वाली बीवी है उसकी इसक रूटने की बात करता था अरे लेकिन शादी के लिए ठाकुर को मानना भी तो चाहिए ना उसके मानने न मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता हम दोनों की शादी होकर रहेगी मेरी बीवी हैदराबाद के कॉलेज में पढ़ रहेगी उसे उठा कर ले आओ फच्श की अरे फज बार भी की वह भी के लिए कव चाहिए में पर लू बड़ के बादÄ हॉछ आपर कर्मुका विल्ग करना है कि अपरण भी नला है कि अपरण प्रस्कारी की लिए है और कहां है कहां है मेरे जिगर का टुकड़ा उसका चाचा उसे लेकर चला गया भाई अंचू पापा इस तरह अचानक आपने मुझे क्यों बुलाया तुम्हारी शादी तय हो गई है बेटा ए बेटिया को दूले का फोड़ो दिखाओ पापा क्या है बेटी मुझे ही शादी नहीं करनी करनी पड़ेगी विजय ठाकुर दिभाई शिवा ठाकुर को संदेश पहुचाओ कि वो शादी की तयारी करें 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 कि अधार थाप्र साब से मिलना है अंकल मेरा नाम चंदू है मैं अंजू का क्लास्मेट हूं मेरी मां हाउस वाइफ है और पिताजी बैंक में अकाउंटेंट है और मेरी बहें पहले यह बता तो यहां आया क्यों है अंजू मुझे बहुत पसंद है मैं उससे शादी करना चाहता हूं हमारे यहां औरतों बच्चों और मासुम लोगों पर हाथ नहीं उठाते हैं जा यहां से अंकल लेकिन दोबारा कभी आसपास भी नजराने की नादानी कीन तो इस दुनिया में नजर नहीं आएगा तो अंकल मुझे टू साद़ का थाया यहां हुवचा फ्रॉल यहाँ अंकल अंकल बाल यहां क्या उंकल दरकर भाग जाओंगा ऐसा लग रहा था क्या जो गल्ति करता है वह भागता है जो प्यार करता वह सामना करता है कि अधर को पर वह वहां कि प्रणी से त्रवक का लाओं गता हे सिर्फ चार खुंसे खाकरी गिर गया तू तो तू मेरी बेटी को क्या सभालेगा यहां की लड़कियों से शादी करने वाले मर्दों ने कभी जमीन पर गिर कर हार नहीं मानी हर तूफान का सामना करते हैं वो शादी के बाद पत्नी और उसके परिवार की सिम्मेदारी उन्हें संभालना उस लड़के का फर्ज होता है और उसी इंसान को यहां मर्द कहते हैं वही असली मर्द है इसलिए अंजू की शादी उससे करवा रहाओ एए इसे शेहर जाने वाली कारी में फेक कर आओ अंकल अगर मारना ही क्वालिफिकेशन होता है और जान लेना ही मर्दानगी होती है तो मेरी यूथ कैपेसिटी क्या है मैं आपको कपका दिखा देता किन किन को किस किस तरह मारने से आप अंजू की शादी मुझसे करवा देंगे पता दीजे मैं वैसा ही करूँगा सब एक साथ आएंगे तो थोड़ी प्रॉब्लम होगी लेकिन चलेगा ये मज्णू नैला के लिए कुछ भी करेगा आओ सालों आओ दस आदमी को अकेला मारने वाला आपकी नजर में मर्द होता है ना उसी से अपनी लड़की की शादी करवाने का दस्तूर ठीक नहीं है अंकल इस लड़की को जान से जाला चाहने वाला आशिक हो अगर उस लड़की पर कोई भी आफात आए तो वो आफात का पुजारी चाहे उसामा बिन लादेन हो दाउद इबराहिम हो चाहे यहां का बहुत बड़ा गुंडा हो या उसके बाप का बाप हो इसक अगर मुझे से कुछ गलती हुई हो तो मुझे माफ कर दीजिये और हमें एक होने दीजिये अजू के साथ साथ फेरे लेने के बाद ही मैं इस गाउं से बाहर कदम रखूँगा विज़ ठाकर आई चंदो के माब आपको संदेश भिजवाओं हां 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 अ कि अरे यह में क्या देख रहा हूं शादी की बात करने इतने लोग आएं तो शादी के वक्त कितने लोग क्या हुए नहीं वे सगाई का सामान खरिदने शहर जा रहा थी तभी रास्ते में क्या हाँ लग laugh क्या बबेड़्ड़्ड़्ड़्ड़्ड़्ड़। कि बापन吧 प्लूठ इंड हो रहा है। कुँए आफ कि अइट यह जिए जिए हो ओा हुआ नब जिए एग एग अपनी बेटी की शादी मुझ से ना करवा कर किसी और से करवा देगा और मैं चुप चाप देखता रहूंगा तुझे क्या लगता है मैंने चूडियां पैन रखिये हैं पापा पापा बहुत सुन्दर हो अपनी मौद को दावत देने के बराबर है तो क्या हम चोटी मालकिन को वहां का रावन है उसके हाथ से नंदू को छूड़ाना अपनी मौद को दावत देने के बराबर है तो क्या हम चोटी मालकिन को वहीं चोड़ दें हम अपनी जान देकर भी उन्हें छूड़ा कर लाएंगे चलो दोस्तों आँ चलो चलो अंजू के खातिर तुम लोग अपनी जान गवाओ ये मुझे मन्जूर नहीं कर दो कि खातिर बराबर होग्हा, झाऊ है